द्विघाद समीकरण के अचर गुणांग पता करना मूलों की प्रकृति के आधार पर किसी द्विघाद समीकरण में चर के अचर गुणांग का मान ग्याद कर सकते हैं इसे इस उधारण से समझते हैं उधारण 23 द्विघात समीकरण 9X की घात 2 धन 3KX धन 4 बराबर 0 में के कमान ग्यात किजिए यदि वर समीकरण के मूल समान है हल द्विघात समीकरण 9X की घात 2 धन 3KX धन 4 बराबर 0 की तुलना द्विघात वर समीकरण के मानक रूप AX की घात 2 धन BX धन C बराबर 0 से करने पर हमें A का मान प्राप्त होता है 9 उसी तरह से B का मान हमें प्राप्त होंगा B के इस्थान पर 3K है तो B का मान हमारे पास 3K है और उसी तरह से C का मान यहाँ पर 4 है अब हम विभिदक D बराबर इसका सूतर जानते हैं B की घात 2 धन 4AC विभिदक D बराबर B की घात 2 धन 4AC में मान रखने पर D बराबर क्यूंकि हमने B का मान निकाला है 3K तो 3K और कोश्टक में घात 2 धन 4 A का मान है 9 और गुणा C का मान है 4 तो D बराबर 3K की घात 2 को हम लिखें के 3K गुणा 3K बराबर 9K की घात 2 रिण 4 गुणा 9 चातिस चातिस गुणा 4 एकसो चाउवालिस मूल समान होने पर मूल समान होने पर D बराबर 0 होता है अर्थात हम यह कह सकते हैं कि D बराबर 0 है तो D का मान हमारे पास है यह 9K की घात 2 रिण 145 बराबर 0 यह 9K की घात 2 बराबर रिण 44 का पक्षांतर करेंगे तो 145 धन अत्मत में हो जाएंगा यह 9 का पक्षांतर करेंगे तो K की घात 2 रिण 244 बराबर 9 यह K बराबर 145 बराबर 9 यह उसको भाग करने पर हमें 16 प्राप्थ होंगा और K की घात 2 का पक्षांतर करेंगे तो के का मान हमें प्राप्त होंगा वर्ग मूल 16 बराबर धन रिन 4 इस तरह से हमने के का मान ग्याद किया जो की के बराबर हमने प्राप्त किया धन रिन 4 तो यहां इस उधारन का हल है करके देखें, इन वर्ग समीकरणों में K का मान ग्याद कीजिए, जिससे वर्ग समीकरण के मूल वास्तविक एवं समान हूँ पहला, 16X का वर्ग धन KX धन 9 बराबर 0 दूसरा, 3X का वर्ग रिंड 2 वर्ग मूल 8 गुनित X धन K बराबर 0 तीसरा, यदि इन दोनों सवालों में मूल काल्पनिक हो, तो K के बारे में हम क्या कह सकते हैं?